जेवर में लगने वाला स्री दाउजी मंदर मेला यानि के लखी मेला इस बार भी नहीं लगाया जाएगा साथ दिन लगने वाला यह मेला किस बार भी कोरोना गाइडलाइंस के चलते कैंसल कर दिया गया है साथ दिन केवल मंदर पर रोशनी होगी और स्री दाउजी महाराज के दरसन कोरोना गाइडलाइंस को ध्यान में रखते हुए किये जाएगे 12 तारिक यानि के कल श्री दाउजी महराज का जन्म दिवस मंदिर प्रांगर में ही कोरोना वायरस की गाइडलाइज को ध्यान में रखते हुए मनाया जाएगा बाकी 18 तारिक को इस रोष्णी का श्री दाउजी के डोले के साथ समापन होगा श्री दावजी मंदर प्रवंद समीती के अध्यक्ष श्री ओम्परकाश सर्मा ने इस विशा में जानकारी दी सभी भक्तों से हमारा नमर नेवेदन है कि दावजी महाराज के दर्शनों के लिए बराबर साथ दिन कारेकरम चलेगा और कल इसको आप लोग पहले से रोशनी का नाम देते आएं वो चीज साथ दिन बराबर चलेगी कल रोशनी होगी और दावजी महाराज के दर्शन होंगे इसके बाद सातों दिन बराबर रोशनी चलेगी और दावजी महराज के दर्शन होंगे आखरी दिन दोला बल्देव और कृष्ण बल्देव का दोला और उसके साथ भजन बगेरा करने वाले लोग इसके साथ साथ बेंट बगेरा जो भी हैं वो उनके आगे-ागे चलेंगे और उसके बाद मेले का इती सिरी रात को हो सिरी दावजी मंदिर पर लगने वाला यह मेला प्रतिवस धूबधाम के साथ मनाया जाता है और लोग एक त्योहार की तरह इस मेले का इंतजार करते हैं परंतु बीते दो साल से कोरोना वाइरस के चलते यह मेला लग नहीं पा रहा है इसकी सूचना आज मंदिर प्रवंद समीती के आईजा को द्वारा दी गई नितेश चोंकर के साथ चंचल कुमर शर्मा जेवर प्रेस के लिए